जगह तो यार क्या ही मस्त है यार, पास में ये ब्रिज इतना खूबसूरत है और थोड़ा सा यूनिक टाइप का नज़ारा है और जिसको आप कभी भी भूल नहीं पाएंगे। क्या करें, दिल है कि मानता नहीं, इस दिल पे किसका जोर है।
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
What's up guys, welcome to Arif seven zero seven vlogs. कैसे हालचाल हैं आपके? उम्मीद है कि आप सब बेहतरीन होंगे। तो गाइस आज मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ क्योंकि मेरा मूड हो रहा है बाहर जाने का। काफ़ी टाइम से मैं बाहर गया भी नहीं हूँ, तो आज कहीं बाहर चलते हैं और देखो कहाँ जाते हैं। तो फ़िलहाल अभी घर से निकलते हैं और फिर आपको धीरे धीरे पता चल ही जाएगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। तो बने रहिए ब्लॉग में, लास्ट तक देखना आप ब्लॉग को, बहुत मज़ा आएगा और बहुत ही मस्त जगह जाने वाले हैं जहाँ भी जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की जर्नी। और हाँ गाइज़, एक चीज़ और बता दूँ, आज मैं अकेले जा रहा हूँ, मेरे साथ में कोई मेरा फ्रेंड नहीं जा रहा है।
ठीक है, समझ गया।
फ़िलहाल तो अभी यहाँ से निकलता हूँ, अभी मैं घर में हूँ, रेडी वेडी हो चुका हूँ और फ़िलहाल आज का गेटअप आप देख सकते हो।
यार मैं इतना सुंदर क्यों हूं?
चलते हैं कहीं ना कहीं और देखते हैं कहाँ जाते हैं। तो फ़िलहाल निकलते हैं कहीं। तो अभी गाइस पहाड़ों में हम आ चुके हैं और यहाँ पे आके एक अलग ही नेक्स्ट लेवल फीलिंग्स आती है हमेशा। ये देख सकते हैं गाइस, यहाँ से पहाड़ों का रास्ता स्टार्ट हो चुका है, ये देखिए। तो गाइस जब भी मैं पहाड़ों में आता हूँ तो यहाँ पे एक अलग ही फीलिंग्स आती हैं, नेक्स्ट लेवल वाइब्स आती हैं हमेशा और सुकून मिलता है यहाँ पे आके। तो भाई गाइस देखो, हम यहाँ पे आ चुके हैं, काफ़ी घने और खूबसूरत जंगल हैं चारों तरफ। और देखो भाई मैं कहाँ पे खड़ा हूँ, ये देखो। और ये जो रोड आप देख रहे हैं, जो रोड आ रहा है ये हल्द्वानी की तरफ से आ रहा है और उसके बाद ये घूम के ऐसे आ रहा है, फिर ये यहाँ पे सीधा इधर जाएगा भीमताल की साइड।
तो उससे मेरा क्या फायदा?
फिलहाल गाइस जब भी यहाँ पे आते हैं तो यहाँ आके मौसम चेंज हो जाता है, हवा चेंज हो जाती है, मतलब सुकून ही सुकून है। तो फ़िलहाल अभी मैं काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ, यानी कि जिस जगह जाने वाला था, जिस लोकेशन पे, उस जगह से लगभग चार पाँच किलोमीटर आ चुका हूँ। तो फिलहाल अभी मैं यहाँ से कल्टी मारता हूँ। गाइज़ अभी मैं रास्ते का आपको कुछ भी नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि रास्ते का मैं कुछ भी शूट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो रास्ता है वो भीमताल वाला है, जो ऑलरेडी मैं भीमताल वाले ब्लॉग में कवर कर चुका हूँ, तो वो आप भीमताल वाले ब्लॉग में देख लेना। तो अभी डायरेक्ट लोकेशन पर चलते हैं और अपनी लोकेशन में काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ। तो अभी आप देख रहे हैं ये धारे का पानी है, ये ऊपर पहाड़ों में से आ रहा है। ये देखिए गाइस कितना खूबसूरत और कितना प्यारा सीन है। ये देखिए भाई सामने पहाड़ और ये भाई नीचे बिल्कुल डाउन में एक रिवर बह रही है, ये गोला रिवर है। तो गाइस अभी मैं जा ही रहा था कि रास्ते में एक बहुत ही प्यारी जगह पड़ी, मुझे लगा कि आपको दिखा देना चाहिए। गाइस ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये सारी बिल्डिंग, तो ये एच एम टी वॉच की फैक्ट्री है, ये रानी बाग में है और अभी मैं इस टाइम पे रानी बाग में हूँ।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
बिल्डिंग देख रहे हैं, ये काफ़ी बड़ी है और बहुत पीछे तक है, वो दूर तक है।
तो ये सारी बिल्डिंग जो है वो H M T watch factory है जो रानीबाग में है। यहाँ पे एच एम टी वॉच का नाम आपने सुना ही होगा, जो ब्रांडेड घड़ियाँ वो यहीं पे बनती थी। फ़िलहाल अभी ये बंद हो चुकी है। अभी मैं जूम करके दिखाता हूँ, देखो H M T watches limited Ranibagh Nainital.
अच्छा।
लेकिन अभी ये फैक्ट्री बंद हो चुकी है। तो फ़िलहाल रास्ते में पड़ी तो मुझे लगा कि आपको दिखा देना चाहिए, थोड़ी यूनिक सी जगह थी तो मैंने आपको दिखा दी। तो चलिए गाइज़ अभी अपने सफ़र को जारी करते हैं और कंटिन्यू करते हैं अपनी आगे की ट्रैवलिंग। तो भाई गाइज़ अभी हम Deepu the lemon tea and Maggi point पे आ चुके हैं। गाइज़ ये रहा welcome gate और यहाँ से हम एंटर होंगे। तो भाई ये लोकेशन फाइंड आउट करने में मुझको पूरा एक घंटा लग गया, क्योंकि मैं गूगल मैप की मदद से मतलब इस जगह को फाइंड आउट कर रहा था, काफ़ी टाइम लग गया।
मगर क्यों?
फाइनली मैं यहाँ पे आ गया। कितना प्यारा और खूबसूरत व्यू है। इस टाइम मैं हूँ guys Deepu the Maggi point में। तो ये बहुत ही फेमस मैगी पॉइंट है और यहाँ का जो व्यू है वो बहुत ही औसम है। दिखाता हूँ ज़रा, देखो जहाँ जिस जगह मैं बैठा हूँ उसके सामने का ज़रा व्यू देखो। तो ये देखो गाइस कितना खूबसूरत और कितना प्यारा व्यू है।
Amazing!
ये रेस्टोरेंट के बगल में जो है वो रिवर बह रही है, बहुत ही प्यारी सी। और यहाँ सामने मैं बैठा हूँ। तो भाई फ़िलहाल अभी हमने मैगी ऑर्डर कर दी है, लेमन टी ऑर्डर कर दी है। तो देखते हैं गाइस यहाँ का मैगी का टेस्ट कैसा है और लेमन टी का टेस्ट कैसा है। फ़िलहाल लेमन टी तो अपनी आ चुकी है, ये रही लेमन टी। मैगी अभी अपनी आ रही होगी तो मैगी का वेट करते हैं, दोनों एक साथ टेस्ट करेंगे। सॉरी बोलना चाहूँगा गाइस, बैकग्राउंड में पानी की आवाज़ बहुत तेज़ आ रही होगी, काफ़ी नॉइज़ हो रहा होगा वाटर का, तो थोड़ी सी ऑडियो ख़राब हो रही होगी, तो उसके लिए सॉरी। मैगी बनने में तो काफ़ी टाइम लग रहा है, तब तक अपनी लेमन टी ठंडी हो जाएगी। तो एक काम करते हैं, पहले लेमन टी जब तक पी लेते हैं। तो फिलहाल ये रही अपनी लेमन टी और इसको भाई ओ हो हो वाह, सबसे अच्छी बात है कि कलर देखिए, कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो गाइस फिलहाल मैगी अपनी आ चुकी है, ये रही अपनी मैगी। लेमन टी तो ऑलरेडी फिनिश हो चुकी है, बस थोड़ी सी बची है। चलिए भाई मैगी टेस्ट करते हैं। तो गाइस डॉक्टर ने तो मुझे मना कर रखा है कि मैगी मत खाना, बट पहाड़ों में आओ और मैगी ना खाओ तो फिर पहाड़ों में आना ही बेकार है। तो इसलिए गाइस क्या करें, दिल है कि मानता नहीं, इस दिल पे किसका जोर है भाई। एक तरफा यार, वाह यार बहुत ही टेस्टी है यार, गजब मैगी है भाई। गाइस सच में यार दीपू दा मैगी पॉइंट इसीलिए फेमस है मैगी के लिए कि यार मैगी का टेस्ट ही बहुत गजब का है, बहुत ही प्यारा टेस्ट है यार, मज़ा आ गया भाई मैगी में, गजब, एक तरफा यार। तो भाई गाइस मैगी फिनिश हो चुकी है, लेमन टी फिनिश हो चुकी है।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your Mine. I know you hurt. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry
तो दीपू दा मैगी पॉइंट के बिल्कुल जस्ट पास में ये बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा ब्रिज बना हुआ है, बहुत ही यूनिक लोकेशन है। ज़रा देखिए गाइस आप यहाँ की।
me. Oh, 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 oh. I hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it.
तो गाइस अगर आप भी हल्द्वानी के आसपास रहते हैं और भाई रोज़ की भागदौड़ भरी ज़िंदगी से थोड़ा सा सुकून के पल चाहते हैं चाहते हैं कि थोड़ा सा हल्का सा रिफ्रेशमेंट मिल जाए, तो आप Deepu da Maggi point and lemon tea point आप आ सकते हैं। और भाई जगह तो यार क्या ही मस्त है यार, पास में ये ब्रिज इतना खूबसूरत है और भाई यहाँ की मैगी और यहाँ के यहाँ की लेमन टी बहुत ही फेमस है और बहुत ही टेस्टी भी है, काफ़ी अच्छी लगी, मज़ा आया। और भाई यहाँ का जो व्यू है, यहाँ का जो नज़ारा है, थोड़ा सा यूनिक टाइप का नज़ारा है और जिसको आप कभी भी भूल नहीं पाएंगे। यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो काफ़ी प्यारा है, लोकेशन बहुत प्यारी है, आपको बहुत मज़ा आएगा यहाँ पे। तो भाई गाइस ये जगह मुझे इतनी प्यारी लगी कि मैं यहाँ पे बार बार आना चाहूँगा।
क्या करूं मैं इसका, क्या करूं, क्या करूं इसका, क्या करूं, मार भी नहीं सकता।
चार बजे का टाइम हो चुका है और मुझे घर भी जाना है और अभी अपनी शॉप भी जाके खोलनी है, तो अभी चलने का टाइम हो गया है यहाँ से। सॉरी गाइस वंस अगेन, मैं रास्ते का कोई भी सीन आपको नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि मैं सोलो ट्रैवल कर रहा हूँ और मेरे साथ में कोई फ्रेंड नहीं है जो रास्ते के कुछ सीन वगैरह शूट कर सके, तो इसलिए सॉरी। तो भाई गाइस अब इस खूबसूरत और प्यारी सी जगह को अलविदा कहने का टाइम आ गया है। तो अभी फ़िलहाल अभी हम यहाँ से चलते हैं घर की तरफ। कैसा लगा आपको ब्लॉग ज़रूर बताना कमेंट करके। इस ब्लॉग को भी अभी हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए। जल्दी मुलाकात होगी। Thank you so much for watching. Love you all guys, bye.
You down when your heart stops beating. You, you got me. You.